सभी भक्तों को मेरा राम राम। दोस्तों, आज आपके लिए फिर से एक बहुत ही सुंदर और महत्वपूर्ण विषय पर वीडियो शेयर करना चाहती हूँ। दोस्तों, आने वाली है mahashivratri और आपको mahashivratri पर एक ऐसा उपाय, अचूक उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपकी एक बहुत ही परेशान करने वाली समस्या खत्म होने वाली है। दोस्तों, मुझे सुनने वाले 10 में से 7 लोगों को ये समस्या होती ही होती है। दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ पैरों के दर्द के विषय में। जो आजकल का रहन सहन है, हम कैसे उठते बैठते हैं, हमारी आराम तलबी के कारण हमें पैरों में बहुत भीषण दर्द रहने लगता है। जैसे लेटे थे वैसे ही अचानक उठ दिए, करवट बदलते समय हम ध्यान नहीं देते, सोफे पर अगर हम बैठे हैं तो लेटते ही चले जाते हैं, कुर्सी पर भी अगर हम बैठे हैं तो अपनी कमर को इस तरीके से झुका लेते हैं जैसे कि हम उस पर सो ही जाएंगे। और दोस्तों, इसी कारण से होती है हमारे पैरों में दर्द की समस्या। एक और भी कारण होता है, जो हमारी सड़कें हैं उस पे जो गड्ढे हैं वो मुख्य कारण बन जाता है हमारी कमर और पैरों के दर्द की समस्या का। और दवाइयाँ भी दोस्तों कितनी खाएं, दवाइयाँ जो होती हैं वो नुकसान भी करती हैं और जितनी देर हमने पेन किलर खाया उतनी देर हमको आराम रहा और फिर से दर्द चालू हो गया। और पैरों का दर्द दोस्तों ऐसा होता है ना कि आप कोई काम कर नहीं सकते। कभी-कभी इतनी तकलीफ़ हो जाती है कि पैर सुन्न पड़ने लगते हैं, 2 मिनट भी हम खड़े नहीं रह सकते। तो जो उपाय बताने जा रही हूँ उसे आपको शिवरात्रि वाले दिन करना है और एक उपाय जो बताऊंगी उसे आप किसी भी शनिवार को कर सकते हैं और बहुत ही सरल उपाय हैं दोनों। तो सबसे पहले सुन लेते हैं शिवरात्रि वाले दिन आपको करना क्या है। आप सभी को पता है कि शिवरात्रि है 8 मार्च को, आने वाली 8 मार्च को। उस दिन आपको लेने हैं 7 बेर। बेर आप जानते हैं, मीठे बेर आपको ले लेने हैं। स्क्रीन पर भी आपको इमेज दिखाई दे रही होगी। आपको लेने हैं 7 बेर और जाना कहाँ है, आपके घर के पास जो भी मंदिर, जो भी शिवालय हो वहाँ आप चले जाइए। अगर आप मंदिर जाने में असमर्थ हों तो इसे आप घर पर भी कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपके पास शिवलिंग होना चाहिए। अब आपको उन सातों बेरों को एक एक करके कुंदकेश्वर mahadev का नाम लेते हुए शिवलिंग पर रख देना है। वहाँ पर आपको एक घी का दीपक जला देना है और भोलेनाथ से अपनी तकलीफ़ को ख़त्म करने के लिए प्रार्थना करनी है। उसके बाद दोस्तों उन सातों बेरों को अपने हाथ में लेकर आपको घर आ जाना है और घर आने के बाद एक एक करके कुंदकेश्वर mahadev का नाम लेते हुए उन बेरों को खा लेना है।
ज़्यादातर लोग शिवरात्रि पर व्रत रखते हैं, लेकिन आप सब लोग जानते हैं कि बेर एक फल होता है, उसे हम शिवरात्रि पर ग्रहण कर सकते हैं। अगर आप उस दिन नहीं खाना चाहते तो उसे आप रख दीजिए, दूसरे दिन भी उसे आप खा सकते हैं। एक एक करके दोस्तों आपको वो बेर ग्रहण कर लेने हैं और भोलेनाथ से प्रार्थना कीजिए, कुंदकेश्वर mahadev का नाम लेकर भोलेनाथ से प्रार्थना कीजिए कि बाबा मेरी इस तकलीफ़ को दूर कर दीजिए। सच मानिए दोस्तों, शिवरात्रि पे की गई ये प्रार्थना आपके जीवन में चमत्कार ला देगी। दूसरे उपाय को दोस्तों आपको शनिवार के दिन करना है, किसी भी शनिवार को कर लीजिए। उसके लिए आपको बहुत थोड़ी सी सामग्री चाहिए। एक चाहिए आपको बांसुरी, लेकिन वो होनी चाहिए काले रंग की। अब आप कहेंगे कि काले रंग की बांसुरी कहाँ से लाएं? आपको जो भी बांसुरी आसानी से मिल जाए उसे ले लीजिए और काले रंग से पेंट कर दीजिए। इतना तो आप कर सकते हैं ना, बहुत आसान है पेंट करना। बांसुरी को कर लीजिए पेंट। एक मुट्ठी ले लीजिए काला तिल और एक ले लीजिए दोना। दोने पे ही इस उपाय को कीजिएगा दोस्तों, आपको अच्छा परिणाम होगा। एक मुट्ठी काला तिल रख दीजिए दोने में, उस पर रख दीजिए काले रंग की बांसुरी और एक ले लीजिए आप सरसों के तेल का दीपक। लंबी बाती उस पर लगाइएगा, गोल बाती मत लगाइएगा। तो दोस्तों आपको आपके घर के पास जो भी पीपल का पेड़ है वहाँ तक आपको ले जाना है। दोने में रखी हुई सामग्री को आपको पीपल के पेड़ के नीचे रख देना है। दीपक को आपको वहीं पर जला देना है। दीपक जलाने के बाद दोस्तों सात बार पीपल वृक्ष की परिक्रमा कीजिए और अपने रोग को दूर करने के लिए भगवान से प्रार्थना कीजिए। इसके बाद आप वो सामग्री जो ले गए हैं उसे वहीं छोड़ दीजिए और अपने घर को वापस आ जाइए। ऐसा आप दोस्तों दो ही तीन शनिवार करेंगे, आपको गजब का फ़र्क देखने को मिलेगा। देखिए, आपने इलाज तो बहुत करा लिया, दवाइयाँ तो आपने बहुत खा ली, तो इस उपाय को करके देख लेते हैं, जाता क्या है। थोड़ा सा समय और थोड़ा से धन का खर्च, लेकिन शरीर से ज़्यादा कुछ नहीं होता। तो इस उपाय को करके देखिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना लाभ मिला है। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। और इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। जय श्री राम, जय बाबा की और हर हर mahadev.